जी हाँ, सही सुना आपने, ये वीडियो देखते ही statistics में कैलकुलेशन आपकी इजी हो जाएगी, आपका काम आसान हो जाएगा। अगर आपका मैथ्स वाला बैकग्राउंड है तो आपकी कैलकुलेशन पहले से फास्ट हो जाएगी। मैथ्स वाला बैकग्राउंड नहीं है उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको यहां पर कैलकुलेशन करनी सिखा दूंगा, वो भी बहुत आसान तरीके से। तुम्हारी यार बहुत सारी वीडियोस के अंदर मैंने कमेंट्स देखी है, तुम बोल रहे हो सर ये मुझे स्टैट्स के अंदर कैलकुलेशन प्रॉब्लम हो रही है, बेसिकली square root निकालने में प्रॉब्लम है। तो वो सब मैंने आपसे वादे किए थे, एक बार कोर्स कंप्लीट हो जाए, Micro Economics का कोर्स कंप्लीट है उसकी प्लेलिस्ट बना दी है, statistics का कोर्स कंप्लीट है उसकी प्लेलिस्ट बना दी है, चैनल पे आप देख सकते हो, ठीक है। सब कुछ आपके लिए इजी इजी डिजाइन कर दिया है। अब तुम्हारी छोटी छोटी समस्याओं के समाधान के लिए मैं आगे आता रहूंगा। आपको जो जो प्रॉब्लम लग रही है कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ, मैं उसको सॉल्व करता रहूंगा। तो गाइस मैं आपका भाई दोस्त educator of economics Love Kaushik, इस वीडियो के अंदर देखो कैलकुलेशन प्रॉब्लम को सॉल्व करूंगा। तुम बोलोगे सर मेरा मैथ्स का बैकग्राउंड है आ, तो मैं पहले से कर लेता हूं, मैं बोलूंगा अब तुम तेज हो जाओगे पहले से। तुम बोलोगे सर मेरा मैथ्स का बैकग्राउंड नहीं है, मैं नहीं कर पाती, तो अब करने लगोगे। बेसिकली क्या है यार, तुम्हारे स्टैट्स के अंदर तीन चैप्टर आ रहे हैं। एक तो आ रहा है measure of dispersion standard deviation वाला, एक आ रहा है Correlation जिसमें कार्ल पियर्सन में फॉर्मूले हैं, फिर एक आ रहा है Index Number. तीनों के अंदर square root की समस्या है। ये देख लो, अगर standard deviation के फॉर्मूले में बात करें तो यहां पर भी square root है, यहां पर भी square root, square root, square root, बहुत सारे square root है। कैसे सॉल्व करोगे? अगर square root में आपका आंसर रूट नाइन आ रहा है तो बहुत आसान है, थ्री आंसर लिख दोगे। रूट सिक्सटीन आ रहा है, बहुत आसान है, फोर लिख दोगे। अगर भाई तुम्हारा रूट एट आ रहा है तो क्या लिखोगे, इसको सॉल्व कैसे करोगे? ये काम आसान करूंगा, ठीक है। ये देख लो, कोएफिशिएंट ऑफ Correlation को निकालने के लिए square root है, square root है, square root है। Index Number में फिशर प्राइस इंडेक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, square root है फॉर्मूला में भाई, क्वांटिटी इंडेक्स में भी square root है। तो गाइस ये square root की समस्या का समाधान सबसे पहले कर देता हूं, उसके बाद और कोई दिक्कत आपको लगे तो वो भी बताना कमेंट सेक्शन में, उस समस्या का समाधान भी करूंगा आपके लिए। वैसे ही बेटर करियर ऑप्शंस की वीडियो भी बना रखी है कॉमर्स में, अभी तुम एग्जाम दे लोगे तो उसके बाद जरूर देखना कि तुम क्या क्या कर सकते हो, तुम्हारे पास कौन कौन सी करियर अपॉर्चुनिटीज हैं, ठीक है। अभी चलते हैं हाल फिलहाल अपने square root की समस्या को सॉल्व करने के लिए। मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि आपका जो भी लास्ट में आंसर आ रहा है, अगर वो कोई भी डिजिट बच जाए तो उसको आपने दो हिस्सों में बांटना है। दो हिस्सों में कैसे बांटना है, एक एक्स और एक वाई बांटना है, ठीक है। ऐसे इस फॉर्म में उसको लिख लेना, x plus y under root में। नहीं समझ आ रहा क्या करना है, मैं बता रहा हूं। मान लो रूट सेवन बचा आपके पास लास्ट में, तो आपने क्या करना है, रूट सेवन के दो टुकड़े कर दो, लाइक फोर प्लस थ्री, ठीक है ना। दो हिस्सों में उसको ऐसे डिवाइड कर दो, उसमें से एक डिजिट, एक नंबर ऐसा होना चाहिए जिसका square root आप जानते हो, जैसे कि फोर का जानते थे, तो रूट सेवन को हमने लिखा फोर प्लस थ्री, ठीक है जी, ऐसे लिख लिया। उसके बाद एक फॉर्मूला अप्लाई कर दो, यहां पर x की वैल्यू को square root में लिखो प्लस y की वैल्यू नोट करो अपॉन टू रूट एक्स लिख दो। अभी मेरे साथ चलते रहो, थोड़ा सा बड़ा लग रहा होगा, बहुत आसान कर दूंगा अभी। तो क्या करना है देखो, ये x की वैल्यू है और ये y की वैल्यू है ऊपर के फॉर्मूले के मुताबिक। तो क्या करना है, फोर एक्स है, इसको मैं इसकी जगह लिखूंगा रूट फोर प्लस, अब थ्री की वैल्यू y है, ये लिख दिया अपॉन टू रूट एक्स यानी फोर। गाइस इसको सॉल्व कर लो, फोर का square root तुम्हें पता है ना, क्योंकि वही संख्या चुननी है जिसका square root तुम्हें पता हो, ठीक है, कहीं और मत फंस जाना। प्लस थ्री बाय टू इंटू ये रूट फोर की वैल्यू फिर टू आ जाएगी, तो इसका answer two plus three by four, three by four को कैंसिल करोगे जीरो पॉइंट सेवन फाइव आता है, तो इसको इसमें प्लस कर देना, टू पॉइंट सेवन फाइव आ जाएगा आंसर आपका। लास्ट में लिख देना अप्रॉक्स। अप्रॉक्स से ये होता है कि भाई पॉइंट के बाद का थोड़ी सी एडजस्टमेंट चलती है, बाकी तुम्हारा आंसर ओके रिपोर्ट है, करेक्ट है, नंबर नहीं कटेंगे बिल्कुल भी। तो जिनको सॉल्व नहीं करना आता था वो इस मेथड से सॉल्व कर लेना। तुम बोलोगे सर बहुत बड़ा नहीं हो गया, एक और करेंगे ट्राई, बहुत आसान हो जाएगा। ये रूट सेवन था, थोड़ी बड़ी वैल्यू पे आते हैं। भाई मैंने क्या बोला, मैंने बोला कोई भी नंबर हो उसको दो हिस्सों में डिवाइड कर लेना, चाहे बड़े से बड़ा नंबर हो, ठीक है ना। फिर एक चीज अप्लाई कर देना, रूट एक्स लिखना प्लस वाई की वैल्यू अपॉन में वापस टू रूट एक्स। तो ये रूट एक्स बार बार लिखने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि एक्स की वैल्यू वही होगी जिसका square root आप जानते होंगे। जैसे कि देख लो, यहां लिख रहा हूं मैं रूट टेन, रूट टेन के दो टुकड़े कर दो यार, रूट टेन को लिख देता हूं मैं नाइन प्लस वन, क्योंकि नाइन का square root मैं जानता हूं थ्री होता है ना आसानी से। चलो जी, अब क्या लिखूं, रूट एक्स की जगह रूट नाइन लिख दिया, प्लस वाई की जगह यहां पर वन लिखना था, वन लिख दिया अपॉन टू, और रूट एक्स की जगह अगेन मुझे रूट नाइन लिखना पड़ेगा। अब इसको सॉल्व करके देखो, रूट नाइन की वैल्यू थ्री होती है, one upon two into root nine की वैल्यू फिर थ्री, तो three plus one upon six, six की वैल्यू और वन अपॉन सिक्स की वैल्यू कैलकुलेट करो और मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ थ्री पॉइंट समथिंग इसका आंसर आएगा, आंसर क्या आएगा, ठीक है, ये आप लोग बताओगे आंसर क्या आएगा। आंसर आपका सेम आएगा, कैलकुलेटर से कैलकुलेट कर लेना, बिल्कुल मैच करेगा। हल्का सा लास्ट वाले डेसिमल के डिजिट की दिक्कत होगी, लेकिन ओके रिपोर्ट होगा। तो गाइस रूट टेन का आप मुझे बताओगे, इससे आगे बढ़ जाते हैं, रूट इलेवन पे चलते हैं। चलो रूट इलेवन देख लो। अब इसको दो हिस्सों में डिवाइड करना है भाई, रूट टेन को करा था नाइन प्लस वन, इसको कर लो नाइन प्लस टू, कोई दिक्कत नहीं है। धीरे धीरे बढ़ेंगे आगे आगे, पांच मिनट के अंदर वीडियो खत्म कर दूंगा, आपका काम ओके, इससे आगे टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। तो गाइस सबसे पहले रूट एक्स की वैल्यू, ये रूट एक्स, ये एक्स है, ये वाई है, ठीक है ना, प्लस वाई की वैल्यू ऊपर लिखते हैं टू, एक्स की value two into root x लिखेंगे ना यहां पर, ऐसे करके सॉल्व कर लो। देखो रूट नाइन की वैल्यू थ्री होती है, प्लस Two upon two into three, तो गाइस ये हो जाएगा three plus two by six. इसको भी सॉल्व कर लेना, थ्री पॉइंट थ्री थ्री आएगा। आप मैच करके देख लो, कैलकुलेटर तुम्हारे हाथ में होगा, आंसर तुम्हारे सामने है। तो देखो अभी इसको प्रैक्टिस करने लगोगे ना, हद से हद आधा घंटा प्रैक्टिस करना पड़ेगा, सब कुछ आसानी से सॉल्व हो जाएगा। हद से हद बताया है, वरना मेरे साथ साथ जो जो मैं लिख रहा हूं स्क्रीनशॉट लेके तुम भी सॉल्व करते चलो, तुमसे भी काम आसान हो जाएगा। और एक बड़ी डिजिट पे आते हैं, और एक बड़ी डिजिट पे लाइक रूट तेरह पकड़ लिया, थर्टीन। अब देखो फॉर्मूला भूल जाओ, अब क्या करना है, अपने दिमाग में पिक्चर लानी है, बस फॉर्मूला वॉर्मूला भूल जाओ, थोड़े फास्ट बनेंगे। इसको दो हिस्सों में तोड़ना है, नाइन प्लस फोर मैंने तोड़ लिया। अब ध्यान तो, तो दोनों का square root हूं, ठीक है, लेकिन नाइन प्लस फोर तोड़ लिया, आसानी से काम चल रहा है। क्या लिखूं, रूट एक्स प्लस वाई की वैल्यू फोर अपॉन टू, फिर लिख दूं रूट एक्स, ये नाइन है। आगे सॉल्व करने लग जाओ, रूट नाइन की वैल्यू थ्री हो जाएगी, फोर ऊपर लिखा ही है, टू इंटू थ्री, ठीक है जी। तो three plus four upon six, four upon six यानी जीरो पॉइंट सिक्स सेवन। आप देख लो आंसर तुम्हारा थ्री पॉइंट सिक्स सिक्स या थ्री पॉइंट सिक्स सेवन अप्रॉक्स लिख देना। आ गया सामने आंसर, फटाफट से, फटाफट से आ गया गाइस सामने आंसर। थोड़ी और बड़ी डिजिट पे चलते हैं, फोर्टी सेवन कैच कर लो, रूट फोर्टी सेवन। चलो जी, रूट फोर्टी सेवन को दो हिस्सों में तोड़ेंगे, ठीक है। रूट फोर्टी सेवन के आसपास ऐसा नंबर ढूंढ लो जिसकी स्क्वायर जानते हो, बड़ा थोड़ा दूर भी हो सकता, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। छत्तीस होता है वैसे, छत्तीस की square root छह होती है, तो मैंने यहां छत्तीस लिखा, छत्तीस प्लस ग्यारह कर दूंगा तो फोर्टी सेवन आ जाएगा, ठीक है जी। क्या करूं यहां पर, अब मुझे छत्तीस के लिए क्या लिखना है, रूट एक्स यानी root thirty six plus Y की value upon two root into thirty six. तो थर्टी सिक्स की वैल्यू तो आसानी से छह हो गई, plus eleven upon two into thirty six की रूट क्या हो जाएगी, छह हो गई। तो आंसर आ जाएगा छह प्लस ग्यारह बटे बारह। इसको कैंसिल कर देना, देख लेना जीरो पॉइंट नाइन वन आएगा शायद, शायद नहीं यही आएगा six point nine one. Forty seven का square root हो गया। कभी सोचा है इतनी आसानी से तुम रूट सॉल्व कर लोगे, ठीक है। और थोड़ी बड़ी वैल्यू पे बढ़ते हैं, और थोड़ी बड़ी वैल्यू पे बढ़ते हैं। लाइक आ, मैं बात करूं रूट टू सिक्सटी फोर की, टू सिक्सटी फोर का रूट मुझे निकालना है। और गाइस इसके आसपास अब थोड़ा बढ़ गए ना, इसके आसपास कौन सी वैल्यू है, इसके आसपास आ, अगर जोड़ू तो जिसका square root मुझे पता होगा तो 16 का स्क्वायर दो सौ छप्पन होता है, तो दो सौ छप्पन का मुझे square root पता है। इसमें कितने बचे 264 से लेन देन इसका आठ, ठीक है जी। इसको सॉल्व कर दो, ये x है ये y है, तो रूट एक्स की वैल्यू यहां पर दो सौ छप्पन। अब थोड़ा आगे बढ़ रहे हो ना, ये ऊपर y की वैल्यू अपॉन टू दो सौ छप्पन, कितना आसान हो जाएगा देखो, दो सौ छप्पन का square root सोलह होता है ना, एट अपॉन टू इंटू सोलह, इसको कैंसिल भी कर सकते हो आप, आठ दूनी सोलह, तो आंसर कितना आ गया वन अपॉन फोर यानी सिक्सटीन पॉइंट टू फाइव। कितनी आसानी से सिक्सटीन पॉइंट टू फाइव आ गया टू सिक्सटी फोर का square root.
इन चीजों को प्रैक्टिस करना, बड़ी से बड़ी चीज को तोड़ के तुम ऐसे ला सकते हो, आसानी से square root तुम्हारा सॉल्व हो जाएगा। तो standard deviation हो या कोफिशिएंट ऑफ Correlation के अंदर हो या Index Number के अंदर, तुम्हारी समस्या का समाधान हो ही जाएगा। और देखो कुछ चीजें मैंने आपको यहां पर होमवर्क में दी है, आ, ये एक दो तीन चार, हो सके तो यार अभी के अभी इसको सॉल्व कर लो, होमवर्क होमवर्क कुछ नहीं, सॉल्व करके कमेंट सेक्शन में मुझे इसका आंसर बताओ। मैं तुम्हें ब्रेक करना बता देता हूं। लाइक 265 को ब्रेक करोगे तो 16 की स्क्वायर 256 होती है, प्लस 9 ऐसे कर लेना। फिर क्या लिखोगे, रूट एक्स 256 यहां लिखना पड़ेगा, प्लस वाई की वैल्यू अपॉन टू इंटू ये हो जाएगा। कमेंट सेक्शन में बताओ आंसर क्या आएगा। 228 को ब्रेक करना है तो 225 इसके आसपास की वैल्यू है। एक से लेके यार 20 तक की स्क्वायर तो सबको आती होंगी इलेवेंथ क्लास में, तो इसलिए नंबर छांटना आसान है। 1 से लेके 20 तक की स्क्वायर तो जान लो, ठीक है। तो ये 225 प्लस 3 में ब्रेक हो जाएगा। फिर आगे इसको ऐसे प्रोसेस करो, ये 378 है तो 19 का स्क्वायर 361 होता है, तो इसके आसपास का नंबर 361 चूज कर लिया। 361 में कितना प्लस करेंगे, 378 आ जाए, 17 प्लस करेंगे। चलो जी आगे फिर प्रोसेस में चलाओ। ये 445 है, थोड़ा एक्सटेंड लेवल हो गया। 21 का स्क्वायर होता है 441, तो इसके आसपास का नंबर जो है 441 है, जिसका square root आपको पता है। तो गाइस ये 441 प्लस 4 के अंदर ब्रेक हो गया। तो यहां आप इसको फिर इस तरीके से प्रोसेस करो, मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताओ आपका आंसर क्या आ रहा है। ये तो बात रही यार square root को सॉल्व करने की। मैंने आपको फिशर का अगर ऐसा कुछ बचे तो आंसर निकाल देना, बाकी आपको बता रखा है मैंने कि अगर प्राइस इंडेक्स निकालना हो फिशर का तो आपने क्या करना है, जो भी लास्पेरे का आंसर आया है प्लस जो भी पास्चे के इंडेक्स का आंसर आया है उन दोनों को ऐड करके 2 से डिवाइड कर दो, आंसर आपका आ जाएगा। ठीक है, ये भी एक ट्रिक थी फिशर वाले की, नहीं तो इतना बड़ा फॉर्मूला लगाओ, लास्पेरे का आंसर मल्टीप्लाइड बाय पास्चे का आंसर, उसका square root निकालना था, ठीक है, तब फिशर का आंसर आता, वो square root से दूर करने के लिए ऐसे ऐड कर दो। लेकिन फॉर्मूला तुम ये लिखना, इसको अपने वर्किंग नोट्स में करना, इस ट्रिक को टीचर को नहीं दिखाना तुम्हें सॉल्व करके। टीचर कहेगा अच्छा बच्चा जुगाड़ू है, पता नहीं कहां से सीख के आया है, तो वो नंबर में ऊंच नीच कर देगा आपको, कटेगा तो नहीं नंबर, क्योंकि आंसर तो बिल्कुल ठीक आएगा। लेकिन ये जो ट्रिक्स मैंने बताई है आपको एग्जाम में सॉल्व मत करना, इसको साइड में वर्किंग नोट्स के अंदर अपना सॉल्व करके आंसर बता देना। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है ना, तहे दिल से अपने फ्रेंड्स वगैरह को सर्कुलेट कर दो, शेयर कर दो यार। मैं चाहता हूं सबके साथ कुछ ऐसी छोटी मोटी चीजें जो गड़बड़ा रखी थी वो सब ठीक हो जाए। एग्जाम में यार सबको कॉन्फिडेंस दिलाओ, तुम्हारे भाई बंधु, फ्रेंड्स, कजन, ब्रदर, सिस्टर, सब लोग ये बात जान ले कि कैलकुलेशन तुम्हारी थोड़ी आसान हो जाएगी। तुम्हारे तुम्हारे लिए नहीं, ये मैथ्स वाले जो बच्चे हैं उनके पास भी statistics का चैप्टर होता है इलेवंथ क्लास में, टेंथ क्लास में, नाइन्थ क्लास में, उनके लिए भी काम की वीडियो है। ये जो लोग कंपटीशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं, कोई सरकारी नौकरी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, वहां पर भी ये square root की समस्या होती है, ये वीडियो उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो यार अपने जो भी लिंक में जो लोग हैं उन तक इस वीडियो को पहुंचा दो, ताकि मैं भी एनकरेजमेंट लेता रहूं तुम लोगों से और ऐसी ही तुम्हारी समस्याओं का समाधान करूं, और जो तुम्हारी प्रॉब्लम्स है मैं उसके ऊपर भी धीरे धीरे वीडियोस बनाना शुरू करूंगा। आपका भाई दोस्त educator of economics Love Kaushik हूं, इसी बात के साथ विदा लेता हूं। अगर तुम्हें कोई सलाह देनी हो तो कमेंट सेक्शन में बता देना। तुम्हें कोई ऐसी डिजिट हो जिसका आंसर इसके थ्रू नहीं आ रहा हो तो कमेंट सेक्शन में बताना, मैं बताऊंगा तुमसे मिस्टेक क्या हुई है। इसके अंदर और ट्रिक्स भी हैं, जैसे मैंने प्लस वाला बताया आपको, बहुत सारे तरीके होते हैं square root की ट्रिक को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। मौका मिलेगा तो यार वो भी बताऊंगा। तो आज के लिए इतना ही, thank you so much, नमस्ते।